तो आज की वीडियो हम ऐसे ही नेटफिक्स की 10 सबसे बेतर इन हिंदी डब्ड वेब सीरीज लाएं जिनके कॉंसेप्ट एक से बढ़ कर एक होगी और सबसे बड़ी बात भाई नेटफिक्स की तरब से टॉप क्लास के हिंदी डबिंग होगी जिसमें कुछ बोनस सीरीज भी देखने को मिलेंगी जो हमेशा की तरह इस लीज से भी एक लेबल ऊपर होगा तो एक भी मिश ना करिएगा तो ऐसे ही नेटफिक्स की टॉप क्लास की सीरीज को एक्सपिरियंस करने के लिए भाई चैनल को सबस्क्राइब कर कर रखिये और भारोसा रखिये आप तक सिर्प क्वालिटी ही लाया जाएगा नंबर सेवन की सीरीज हम सब भी जानते है नेटफिक्स अपनी क्वालिटी कॉंटेंट से जाना जाता है हम इसा अपनी कॉंटेंट के साथ एक्सपेरिमेंट करता है अगर पसंद आ गई तो बेस्ट नहीं तो टाइम वेस्ट वो टीनेज ड् कॉंसेप्ट के साथ सीरीज देखना चाहते हैं तो ये ड्रामा आपके लिए नेटफिक्स की तरफ से दूथ 2019 की साइफार थिलर के साथ दा अनलिश्ट है स्टोरी भाई सीक्रेटली स्कूल के बच्चों पर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है उनके अंदर ट्रैकिंग डिवाईस डाल करता कि उन बच्चों को अपने तरीके से कंट्रोल कर सके कैसे 12 साल के दो बच्चे इनहें रोकते हैं आखिर वो ट्रैकिंग डिवाईस है क्या और क्या चाहते हैं आप सीरीज में देखो बस खुब ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लगा कर मत देखना सीरीज हर किसी के लिए नहीं अगर आप नए ओडियन से तो ये सीरीज आपको पसंद जरूर आएंगी सीरीज की बेस्ट पार्ट लगी भाई हमारे इंडियन कल्चर को दिखाया जो देखकर आपको प्राउड फिल होगा अगर बीना जादा कुछ एक्सपेक्टेशन लिए टीनेज साइफाइ ड्रामा में कुछ एक्सपेरियन्स करना चाहते हैं तो एक ट्राइए सीरीज को आप जरूर दीजे नेट्फिक्स पे हिंदी डविंग के साथ स्पैनिस सीरीज 27 के सेनोमेटोग्राफिय उनके अजीबो गरिब कल्चर देखने को मिलेंगी जो आपको खतर नाक टाइप जरूर लगेगी इस्टूरी एक मिस्टिरियस बच्चे पे फोकस्ट है वहाँ के लोगों को मानना है कि वो इस्वर का बेटा है जिसमें कुसा जी करना पानी के बोतल को वाइन बनाना पूरी की पूरी ट्रेक आप पर गिरना और आपको कुछ ना होना फोड़ी मजाक सी होगी न क्या सच में ये इस्वर के बेटे हैं या फिर कोई धोंगी आप सीरीज में देखो इनकी पावर आई कहां से सीरीज में कई सारे सवालों का जवाब नहीं देती, क्लैमेक्स में भाई जो जीनता है वो सब मर चुके हैं और जो मर चुका है वो ही जीनता है, सीजन वन की वो सस्पेंस आपको सीजन टू के लिए एक्साइटेड रखेगी, इस सजीब सा सीरीज को एक टाई जरूर दीजे, हिंदी डविं के साथ नेट जस्ती रखा जाता है, वहीं एक अफगानिस्तान फैमिली को भी घर जाना है, सीरीज आपको दिखलाती है, ये सब के पीछे की सच्चाई, उस डिटेंसन सेंटर में लोगों के साथ की इस तरह से सुलुक किया जाता था, जहां उन्हें कैदियों की तरह रखा जाता था, कै टीनेज वाली कॉंसेप्ट को लेकर नेट्फिक्स हमारे सामने इस तरह से रखता है कि एक दम फ्रेज फिल होता है, हम बात करें टोनेजर की एक्षन कोमेडी ड्रामा के साथ टीनेज बॉंटी हंटर, श्टोरी दो ट्विंस बहनों की है, जो पैसों के लिए बॉंटिंग ह इन दो लड़कियों की प्रस्नल और प्रोफेस्नल लाइफ को भी दिखलाती है, इन सब को कैसे मैनेज करती है, इन दो बहनों की करेक्टर से आप कनेक्टेड रहोगे, बस भाई हर एक एपिसोड की लेंद थोड़ी छोटी होती तो आर भी बेस्ट होता है, पर कोई ने डी इस अपके लिए 2020 की एडवेंचर फेंटेसी ड्रामा के साथ औक्टूबर फेक्शन, भाई एक ऐसे कपल जो एक सीक्रेट मॉंस्टर हंटिंग एजनसी में बॉंटी हंटिंग का काम करते हैं, ऐसा वैसा बॉंटिंग हंटिंग नहीं भाई, इंसानों के बीच छी पे मॉंस जा जीबो गरिप ट्वाइ फेंटेसी सीरीज देखना पसंद है तो यह सीरीज आपको कुछ खातरनाग एक्स्पिरियंस जरूर कराएगी, बस स्टार्टिंग के कुछ एपिसोड में पिसिंथ रखेगा, बाकि आप सीरीज को बेही चक देखे, नेट्फिक्स की क्लास जमा के साथ I am not okay with this, यकीन मानो भाइस के कौंसाइप और सिंप्ली सिटी से इस लेवल पे प्यार हो जाएगा, इसके सेकेंड सीजन के लिए आप से इंतिजार ही नहीं होगा, पर अपसोस नेट्फिक्स ने इसके सेकेंड सीजन कैंसल कर रखा है, इंटरनेट पे जाकर भा या आप ही सोचव आप एकदम से एक ऐसी जगह पे चले जाओ, जो हुबा हूँ आपके सहर जैसा हो, जहाँ आपका घर भी आपके जैसा हुबा हूँ हो, पर वो आपका घर ना हो, इनफैक्ट वो सहर हुबा हूँ आपके सहर जैसा हो, पर वो आपका सहर ना हो, तो भाई क सहर जैसा दिखता है पर वो आपका सहर नहीं जहाँ आपकी फैमिली नहीं इंटरनेट नहीं पुलिस नहीं नहीं ज़्यादा कुछ खाने को हर एक चीज लीनिटेड है जिसे बैलेंस कर यूज करना सीखना होगा तो बताए भई ऐसे सिच्वेशन में आप कैसे सर्वाइब कर होगी बस यहीं पर सीरीज डिसपॉइंट करती है बार बार एक ही सीजो को हमें दिखाया जाता है बीच की एपिसोड एक दम स्लो है पर कोई नहीं इसके कॉंसेप्ट हर एक एपिसोड एंडिंग में वो ट्विस्ट लंबे लंब एपिसोड होने के बावजूत भी के एपिसोड के बाद से खुब जादा एक्सपेक्टेशन मत लगा लेना बाकी आप एक ट्राय जरूब दीजे हिंदी डविंग के साथ नेट्फिक्स पे अवेलेबल है नमबर टू की सीरीज उन सभी फैंस के लिए जिने माफिया बॉस गैंगस्टर टाइप सीरीज देख को गोली मार दिया जाता है यहां तकि आपके अपने बेटे के फ्यूनरल के दिन आक्री बार भी मिलने ना दिया जाता है भाई वो गैंगस्टर जेल से निकलने के बाद एक एक को चुन चुन कर पाताल से भी धुन कर मारेगा लासो की धेर बिच्छा देगा चाहाई इसमे के बारे में सब नहीं है यार मेरे पास क्या बताई भाई सेरीज में इतना दाम है कि आपके दिमाग से खिलने की ताकत रखती है हम बात करें भाई Netflix से Most Adeptive Series में से 2019 की Unbelievable ये सीरीज हर एक ओडियन्स के लिए भाही पनो टाइज मुसीन की तरह काम करेगी एक रेपिस टालग अलगे इस ग्रूप के लड़कियों के साथ रेफ कर उनके दिमाग पर इतना खौफ भर देता है कि उने ही पता नहीं क्या उनके साथ सच में रेफ हुआ है या नहीं In fact इस सीरीज के स्क्रीन प्ले इतना टाइट है कि भाही आपको भी कन्फ्यूज रखती है कि क्या सच में इनके साथ रेफ हुआ है या नहीं और बड़ी बात भाई ये सब एक एक सीन रियल स्टोरी से इंस्पायड है। और नेट्फिक्स पे हिंदी डबिंग के साथ अवेले वाले जरूर देखिये। नमबर वन की नेट्फिक्स सीरीज भाई मेरी फेबरेट कारेक्टर में से ही। गजब का भाई ऐसी सन की पागल एड़ा टाइप वाल ऐसी करेक्टर के साथ यकीन वानों भाई सीरीज देखने में मजब बहुत आता है। 2017 की नेट्फिक्स के तरब से बूटल एक्शन क्राइम कोमेडी के साथ है पी। पागल और एड़ा बॉन्टी हंडर बन चुका है। एड़ा पंती आपको देखने को मिलेंगी। लास्ट बार इस तरह के सन की और पागल करेक्टर हमने भाई क्रैंक मूवी में देखा था। और यकीन मानों भाई सीरीज में भी आपको उस लेवल की सन की गिरी देखने को मिलेगी। फर्स्ट एपिसोड में वो हॉस्पिटल वाला सीन भाईया पादे होस में हो। थैंक यू फर वाचिंग टेक केर मिलते हैं ऐसे ही क्वालिटी के साथ।